हेलो दोस्तों, नमस्ते। Live talk Dubai channel में आप सबका स्वागत है और मैं आपका दोस्त स्वरूप। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं चर्चा करूंगा COVID-19 PCR test related Abu Dhabi entry का जो नया रूल है उसके बारे में। कल इसके बारे में मैं एक वीडियो अपलोड किया था, लेकिन आज इस वीडियो में मैं विस्तार से चर्चा करूंगा। तो जो नया रूल है दोस्तों, तो इसको मैं दो पार्ट में डिवाइड किया है। नंबर वन, जो लोग inside the UAE है, मतलब जो लोग दूसरी कोई एमिरेट से, मतलब दुबई, शारजा, रास अल खैमा, उम्म अल खैमा, वहाँ से अगर Abu Dhabi आएंगे तो उनके लिए क्या नया रूल है। और जो लोग अब्रॉड से आएंगे, मतलब इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका से जो लोग Abu Dhabi आएंगे उनके लिए क्या रूल है। तो पहले तो मैं जो लोग inside the UAE है, मतलब दूसरी कोई एमिरेट से Abu Dhabi आएंगे उनके लिए क्या रूल है उसके बारे में बताऊंगा। दोस्तों, जब आप दूसरी कोई एमिरेट से Abu Dhabi आएंगे तो आने से पहले आपको एक pcr test, pcr test और डीपीआई टेस्ट, इन दोनों में से एक टेस्ट करना होगा। तो टेस्ट करने के बाद जब आपको नेगेटिव सर्टिफिकेट मिल जाएगा, तो जिस टाइम आपका नेगेटिव सर्टिफिकेट आप रिसीव करेंगे तो उस टाइम से आपके हाथ में 72 आवर्स होंगे, मतलब बहत्तर घंटा होंगे। बहत्तर घंटे के अंदर आपको Abu Dhabi entry करना होगा। पहले इसका जो नियम था ओनली 48 आवर्स, अड़तालीस घंटा था, तो अभी आपके हाथ में टाइम होंगे बहत्तर घंटा। तो जब आप Abu Dhabi entry करेंगे, एंट्री करने के बाद पहले जो रूल था दोस्तों, पहले जो रूल था, अगर आप यहाँ पर चार दिन और चार दिन से ज़्यादा यहाँ पर स्टे करते थे तो डे फोर में आपको एक pcr test करना होता था। अगर आप यहाँ पर आठ दिन और आठ दिन से ज़्यादा स्टे करते थे तो डे एट में, मतलब आठवां दिन भी आपको एक pcr test करना होता था। लेकिन अभी जो नया रूल है, जब आप Abu Dhabi entry करेंगे तो आपको ओनली वन, मतलब एक pcr test करना होगा एंट्री करने के बाद, वो है डे सिक्स में। मतलब आप अगर यहाँ पर छः दिन और छः दिन से ज़्यादा रहते हैं तो छठा दिन में आपको एक rt pcr test करना होगा, ओनली वन rt pcr test. उसके बाद अगर यहाँ पर आप छः दिन से ज़्यादा रहना चाहते हैं, मतलब दस दिन, बारह दिन, पंद्रह दिन, पंद्रह दिन, जितना दिन रहना चाहते हैं, तो और कोई टेस्ट करना नहीं होगा। अभी मैं बताऊंगा जो लोग अब्रॉड से आएंगे, मतलब इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका से जो लोग या Abu Dhabi आएंगे तो उनके लिए क्या रूल है। उनके लिए, उनके लिए जो रूल है दोस्तों, पहले सो पहले तो आप जहाँ से आएंगे, जिस कंट्री से आना चाहते हैं वहाँ से आपको एक rt pcr test करना होगा, वो 96 आवर्स के अंदर होना चाहिए।
जब आप अबू धाबी लैंड करेंगे तो लैंड करने के बाद एयरपोर्ट के ऊपर आपको एक R T P C R test होगा, pcr test होगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर मतलब अबू धाबी में quarantine में रहना होगा। तो पहले जो quarantine का रूल था, चौदह दिन आपको quarantine में रहना पड़ता था पहले, मैंडेटरी मैंडेटरी था चौदह दिन। तो अभी जो हो गया है, अभी सिर्फ दस दिन मतलब टेन डेज आपको quarantine में रहना होगा। तो यहाँ पर जब quarantine में आप रहेंगे तो यहाँ पर छः दिन मतलब छठा दिन, छठे दिन आपको डे सिक्स में फिर से आपको एक R T P C R test होगा। तो उसके बाद डे ट्वेल्व में मतलब यहाँ पर अगर आप बारह दिन और बारह दिन से ज़्यादा रह, रहते हैं, स्टे करते हैं, तो डे ट्वेल्व में आपको और एक R T P C R test करना होगा। अगर ये आप नहीं करेंगे तो आपके ऊपर फाइन आ जाएगा दोस्तों। तो इसका मतलब है दोस्तों, जो लोग इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश मतलब विदेश से जो लोग आएंगे उनके लिए दो R T P C R test मतलब डे सिक्स में और डे ट्वेल्व में दो R T P C R test करना होगा। और एक बात है दोस्तों, अगर आपको यहाँ पर अबू धाबी में कोरोना पॉजिटिव आती है तो आपको यहाँ पर दस दिन quarantine में रहना होगा। और आठवां दिन जब आप दस दिन quarantine में रहेंगे तो डे एट में आपको फिर से एक R T P C R test होगा। तो वो टेस्ट का रिजल्ट अगर नेगेटिव हो, होंगे तो आपको आफ्टर टेन डेज छोड़ दिया जाएगा। ये जो रूल है दोस्तों, ये rule visit visa holders, resident visa holders सबके लिए रूल, मतलब ये रूल सबके लिए है। लेकिन ऐसा कुछ ग्रीन कंट्रीज है, अगर वहाँ से लोग अबू धाबी आते हैं तो उनको दस दिन का जो quarantine का रूल है तो quarantine में नहीं रहना होगा। जैसे चाइना, ऑस्ट्रेलिया, मॉरिशस, ऐसा कुछ सोलह कंट्रीज है। तो उसका जो लिस्ट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, मतलब इस यहाँ का जो लोकल न्यूज़पेपर न्यूज़पेपर है यूएई का, तो वहाँ पर लिस्ट है, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स बॉक्स पर डाल दूंगा, वहाँ से आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा इसके बारे में। बस यही कुछ दोस्तों आज आज आपके साथ शेयर करना था। आ, मुझे आशा है आप समझ गए होंगे। तो इस वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर करें ताकि सबको इसके बारे में पता हो सके। आ, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जिन्होंने सब्सक्राइब किया है ना thank you so much. आज के लिए बाय बाय, फिर आप मिलेंगे कोई नए वीडियो नए अपडेट लेकर। ऐसे हमारे चैनल के साथ जुड़े रहे, ऐसे Dubai related updated informative video आपको मिलते रहेंगे। Thank you so much, bye bye.